भारत में लगातार किए जा रहे फ्यूल इंपोर्ट्स को रोकने के लिए भारतीय कंपनियां हर एक छोटा बड़ा प्रयास कर रही हैं, जिसके लिए वो देश के अंदर नए नए प्रोजेक्ट को इंट्रोड्यूस करा रही हैं और ये भारत के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण भी है, क्योंकि अगर हमने फ्यूल इंपोर्ट्स को नहीं रोका तो हम सिर्फ कुछ सालों में लगभग 25 लाख करोड़ रुपए का सिर्फ फ्यूल इंपोर्ट करेंगे और ये इंडियन इकोनॉमी को एक नेगेटिव वे में लेकर के जाएगा। और अब इन्हीं सबको रोकने के लिए भारतीय कंपनी L&T, जो देश की सबसे बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनी भी मानी जाती है, उन्होंने यूरोप की एक कंपनी के साथ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को साइन किया है और जिसकी मदद से दोनों कंपनियां मिलकर के भारत के अंदर हाइड्रोजन को प्रोड्यूस करने वाले electrolysers को मैन्युफैक्चर करने का काम करेंगी, वो भी बहुत बड़े स्केल पर। और ऐसे ही देश की कंपनियों के पावर प्रोजेक्ट्स की मदद से देश की जो पावर इकोनॉमी है वो काफ़ी तेज़ी से स्केल अप होगी। हम थोड़ी सी और डिटेल्स के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आप चैनल को Subscribe- ज़रूर कर लीजिए। तो दोस्तों, रिसेंटली आई बिजनेस स्टैंडर्ड की रिपोर्ट के मुताबिक हम बता रहे हैं कि L&T और HydrogenPro, जो कि एक यूरोप की कंपनी है, जिन दोनों के बीच में एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को साइन किया गया है, जिसकी मदद से दोनों कंपनियां electrolysers को मैन्युफैक्चर करने का काम तो करेंगी ही, इसी के साथ में कंपनियां भारत के साथ साथ एक्सपोर्ट करने की भी तैयारी बना रही हैं। और जैसे कि हमने बताया कि ये इकोनॉमी में जो पावर सेक्शन है उसको अप करने में कैसे हेल्प करेंगी, क्योंकि अब हम फ्यूचर को ध्यान में रख के अभी के प्रोजेक्ट के ऊपर काम करना शुरू कर चुके हैं। और हाइड्रोजन, जिसको फ्यूल ऑफ द फ्यूचर कहा जाता है, और इसको सी वाटर यानी समुद्र के पानी, सीवेज वाटर हर जगह से प्रोड्यूस किया जा सकता है और जिसकी शॉर्टेज इन फ्यूचर कभी भी नहीं पड़ सकती है। वहीं हमने पिछले कई वीडियोस में आपको बताया कि दुनिया की सबसे बड़ी पावर इकोनॉमी बनाने के ऊपर भारत काम कर रहे हैं, जहां पर 2030 तक India 500 gigawatt renewable energy produce करेगी और यही सब प्रोजेक्ट्स मिलकर के India को पावर इकोनॉमी बनाने में हेल्प करेंगे। और अगर हम इतनी सारी रिन्यूएबल एनर्जी प्रोड्यूस करेंगे तो इस्तेमाल कहाँ होगा? तो रिफाइनरियाँ हैं, उर्वरक हैं, स्टील प्लांट्स हैं, माइनिंग है, बहुत ज़्यादा यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम की जाती है और वो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए हम डीजल का प्रयोग करते हैं और ऐसे में डीजल को हम इंपोर्ट कर रहे हैं। तो इन सब चीज़ों को रोकने के ऊपर भारत कम कर रहा है। इसी के साथ में कंपनी का कहना है कि भारत में ग्रीन हाइड्रोजन की जो मांग है वो बहुत तेज़ी से बढ़ने वाली है, इसलिए 2030 तक 2 एम एम टी पी ए देश के अंदर हाइड्रोजन प्रोड्यूस की जाएगी, जिसमें लगभग 60 अरब डॉलर का निवेश आना बाकी है। तो दोस्तों, ये L&T के द्वारा किया जा रहा एक बहुत बड़ा प्रयास है देश की पावर इकोनॉमी को काफ़ी तेज़ी से ग्रो करने के लिए। भारतीय कंपनी के इस बड़े डिसीजन के बारे में आप लोगों का क्या कहना है, अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe- जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।